प्रिव विद्यार्थियो, हम पार्ट छे का अध्यन कर रहे थे, जिसका सीष़्स्य क्या था? पार नजर के पार नजर के। आज इसके हम क्या करने जा रहे है? प्रश्ण उत्तर पार नजर के अर्थार्फ सब्सक्रत है छोटू का परिवार कहां रहता था पहला प्रश्ण क्या है छोटू का परिवार कहां रहता था तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा हमने पाट में पढ़ा था छोटू का परिवार मंगल ग्रह पर बने भूमीगत घरों में रहता था छोटू का परिवार कहां रहता था मंगल ग छोटू को सुरंग में जाने की इजाज़त क्यों नहीं थी पाठ के आधार पर लिखो तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा छोटू को या फिर किसी भी अन्य विक्ति को उस सुरंग में जाने की इजाज़त नहीं थी क्यों क्योंकि उस सुरंग से होता हुआ जमीन पर जाने का क एक रास्ता था और आम आदमी के लिए रास्ता इस रास्ते से जाने की क्या थी मनाई थी आम आदमी कोई भी आम आदमी जो है वो इस रास्ते से नहीं जा सकता था वापस से एक बार देख लेना छोटू को सुरंग में जाने की अजाज़त क्यों नहीं थी छोटू या फिर कि इसी अन्य विक्ति को भी सूरंग से जाने की इजाज़त नहीं थी क्यों कि उस तो नमबर तीन है कंट्रोल रूम में जाकर छोटू ने क्याम घरकत कि तोटू ने क्या हरकत कि देखा और उसने वहां पर क्या हरकत कि जो चोटू जब कंट्रोल रोम में गया तो उसने देखा सब लोग क्या है मंगल पर उत्रेवे यान की वज़े से क्या हो रहे थे परिशान हो रहे थे मंगल पर एक दूसरा अंत्रिक्षयान आ गया था तो उस यान की वज़े से सब लोग क्या हो रहे थे परि को Shaun कि देखकर स्वेम को रोक नहीं सका और बटन दबाने के हरकत उसने का लाल उसने दबा दिया था वापस से Kerry देख लेना है वहां पर क्या देखा ठ्शाध पैनल और बहुत सारे देह पांस कि बतन इसने क्या कर दी थी हरकत कर दी थी अब हम अगला प्रशन देखते हैं इसे कहाने के अनुसार मंगल ग्रह पर कभी आम जन जीवन था वह सब नस्ट कैसे हो गया इसे लिखो इसे कहाने के अनुसार मंगल ग्रह पर कभी क्या था आम जन जीवन हुआ करता था वह सब नस्ट किस तरह से हुआ कहाने के आधार पर हमें लिखना इस कहाने के आधार पर हमें लिखना है तो मंगल ग्रह पर इस कहाने के आधार पर मंगल ग्रह पर आम जंजिवन हुआ करता था परन्तु सूरज में परिवर्तन के कारण वहां के वातावरण में क्या आने लग गया बदलाव आने लग गया और इसी तरह है प्रकरती में भी बदलाव आने लगा जिसकी वज़े से पसू पक्षी पेड़ पोदे अन्य जीव सब उस बदलाव को सहने में ऐसमर्थ हो गए और धीरे धीरे मरने लग गए जिससे वहां का सारा जंजीवन अस्त वेश्ट हो गया और कुछ भी नहीं बच सका कुछ भी वहाँ पर बचा नहीं वापस इसका उत्तर देखते हैं इस कहानी के आधार पर पार नजर के जो कहानी है उसके आधार पर मंगल ग्रह पर कभी क्या हुआ करता था आम जंजीवन था वह सब कैसे नस्ट हुआ प्रश्ण क्या है कि जो मंगल ग्रह पर जो आम जन जीवन था वह कैसे नस्ट हुआ उत्तर हमें अपने हिसाब से नहीं देना है किसके आधार पर देना है कहानी के आधार पर देना है और यह कहानी क्या है एक कालपने के कहानी है तो उसके आधार पर हम इसका क्य वर्तन के कारण वहां के वातावरण में भी बदलाव आने लगा और इस तरह से क्या होने लगा प्रकरती में भी बदलाव आने लगा जिससे के वज़े से पैसु पक्षी पेड़ पोधे अन्य जीव जो उस बदलाव को सैने में ऐसमर्थ हो गए थे और धीरे धीरे मरने लग गये थे जिससे क्या हो गया था वहां का सारा का सारा जन जीवन अस्त वेस्थ हो गया और वहां पर कुछ भी नहीं बच सका वहां पर कुछ भी नहीं बच सका प्रेश्ट नमबर पांच है कहानी में अंत्रिक्ष्यान को किसने भेजाता और क्यों भेजाता कहानी में जो अंत् पूरा नाम क्या है National Aeronautics and Space Administration नासा का पूरा नाम क्या हो जाएगा National Aeronautics and Space Administration उन्होंने भेजा था ताकि वह मंगल की मिट्टी के नमूनों को एकत्र करके प्रित्वी पर जांच के लिए मंगवा सके प्रित्वी के उपर जांच करने के लिए बहां की जो मंगल ग्रह की मिट् बेज़ा था प्रेशन नमबर 6 हमारा है कि नमबर 1, नमबर 2 और नमबर 3 अजनबी से निपटने के कौन से तरीके सुजाते हैं क्या क्या वो बोलते हैं कि किस तर से हमें अजनबियों से निपटना चाहिए तो नमबर 1 के अनुसर क्या है यानों को नस्ट करना समझदारी नहीं थी क्योंकि उससे उन यानों की विशे में जानकारी प्राप्त करना क्या हो जाता है कठिन हो जाता है नमबर 1 क्या कारिय करता था नमबर 1 का क्या कारिय था याद है क्या नमबर 1 का क्या कारिय था वहां की सारी की सुरक्सा की जिमेदारी देखना तो ये कह रहा है कि नंबर एक कह रहा है कि यानों को नस्ट करना समझदारी नहीं थी क्योंकि इससे उन यानों की विशे में जानकारी प्राप्त करना खटीन था इसके अनुसार ये यान जीव रहीत यान से जिससे उनके ग्रह कोई खत्रा नहीं था उसके यान के अंदर कोई भी तरह का जीव उसके अनुसार नहीं था इसलिए हमारे मंगल ग्रह को उसके अनुसार कोई भी खत्रा नहीं था उसका मानना था इसी की बात का समर्षन दो नमबर ने क्या था जो क्या था एक वेगयनिक था कि अगर यंत्रों को बेकार कर दिया जाता है तो उनके अस्तितूं को खत्रह हो सकता है इसे नमबर दो के अनुसार क्या करना है सिर्फ हमें अवलोकन करते रहना है उसकी क्या समझी थी उन्होंने वलाई समझी थी और इसी तरह तीसरे नंबर के अनुसार ऐसे प्रबंद करने के आवशिकता थी जो उनके अस्तितों को चिपाए निमे सहाय को ताकि उन्हें यहां से कुछ प्राप्त नहीं हो ताकि मंगल ग्रैसे उन्हें ऐसे साक्षे प्रा सिक्यूरिटी पास ही दरवाज बंद हो गया यह बात हम इस तरीके से कह सकते हैं जैसे ही कार्ड उठाया धरवाजा बंद हो गया धान दो दोनुवाक्यों में क्या अंतर है ऐसे वाक्यों के तीन जोड़े तुम सौच कर लिखो क्या कह रहे हैं कि एसे ध्यान दो कि इन तेरे जाते ही बस आगई तेरे जाते ही बस आगई इसको हम कैसे बदलेंगे जैसे ही तु गया बस आगई जैसे ही तु गया बस आगई उसने पकड़ा पर खाना गिर गया उसने पकड़ा पर खाना गिर गया जैसे ही उसने पकड़ा खाना गिर गया फिर एगला है कंड़क देखा है जोटो ने चारों तरफ नजर दोडाई इस जोटों में दोनomas pink गुछ और किर देखा थे इस धीक में नीचे देगए वाक्य में तरफ नजर दोडाई इन दोनों अर्ट र often work recycle • उचित वां प्रियोग करना है जैसे यह नजर दोड़ाई वैसे ही हमें क्या neben नजर पढ़ना परिक्षा में अध्यापक सब अच्चों पर क्या रखे वे हैं नजर रखे वे हैं नजरे नीची होना तुम्हारी गलत आदतों से हमारी क्या हो गई नजरे नीची हो गई अधात लजजा होना लजजित होना यह हमारे क्या हो गए हैं मुहावरों के अर्थ हो गए हैं अब दीसरा प्रेशन है नीचे दो दो शब्दों की कड़ी दी गई है प्रते कड़ी का एक शब्द संग्या है और दूसरा शब्द क्या है विशेशन है प्रते कड़ी का एक शब्द संग्या है दूसरा शब्द वि संग्या या सर्वनाम की विशेश्ता बताने वाले विशेशन क्या होते हैं संग्या या सर्वनाम की विशेश्ता बताने वाले जो शब्द होते हैं तो आकर्सन से हम विशेश्ता बता सके हैं आकर्सक किसी के संग्या के सामने हम क्या लगाएंगे आकर्सक लगाएंगे तो व का हम वाक्यों में प्रियोग करते हैं आकर्षक संग्या तता आकर्षन क्या है विशेशन है अब वाक्य में होगे अपने अभिने द्वारा सीमा सब के आकर्षन का क्या बन गई के अंदर बन गई इसी तरह से किसी की विशेश्टा बतानी है रोहित का वेक्तित्व आकर्षक ह रही है रोहिट के व्यक्तीत्व आकर्शक है तो विशेशन आकर्शक हो गया प्रेडना संझ्य है तो प्रेड। में कई प्रेरक कहानिया है कहानी म offend कैया है वो कैसी है नत तो यह क्या हो गया विशेशन हो जाएगा इसी तरह से हम आगी देखते हैं प्रभाव क्या है एक संग्य प्रभाव शब्द किसमें आजाता है संग्या में आता है और प्रभाव साली किसमें आएगा विशेशन में प्रभाव साली शब्द किसमें आएगा विशेशन में आएगा बा प्रभाव शाली है तो इसमें क्या हो जाएगा प्रभाव संग्या और प्रभाव साली क्या है विशेशन है नेक्स्ट क्योशन हमारा है पाथ में एक तो फै और एक जै वाले जो जहां पर जिनके क्या लगे वे थे नुक्ते नुक्ते क्या होता है भी नीचे जो डोट लगे वे हैं इन्हें हम क्या कहते हैं नुक्ता कहते हैं तो पाथ में फै और जै वाले चार चार शब्द छाट कर लिखने हैं कौन से वाले जहां पर नीचे नुक्ता लगे वे हो इस सूचे में तीन तीन शब्द अपनी और से भी जोडने हैं फै और जहके तो तरफ है फै के नीचे हो गया रोज स्टाफ नजर सिर्फ इंतजार साफ जमीन फोन जोर फल जबान कफ ठीक है यह सारे के सारे कौन से शब्द बन गए आपके नुक्ता वाले शब्द बन गए इस तरह से पार्ट साथ के हमारे क्या होते हैं प्रशन उत्रों को आपको याद भी करना है और नौट बुक में आपको जरूर नौट करना एक बार हम इनका वापस से फटा पर ट्रिविशन कर लेते हैं पार्ट साथ में पार नजर के छोटो का परिवार कहां रहता था था मंगल ग्रैपर बने भूमीगत घरों में भूम रोम में जाकर बूब जोटों ने क्या देखा और वहां उसने क्या क्या हरकत करी यह उसने इक हाथ था इसYAN स्वेम को नहीं रोक सका और उसने क्या कर दिया लाल रंग का बटन दबा दिया इसे कहाने के अनुसार मंगल ग्रैपर कभी आम जन जीवन था वह सब कारण के वातावरण में या बदलाव आ गया और इसी तरह से क्या हो गया प्रकर्थी में बदलाव आने लगए जिसकी बज़ें से पसु पक्षी पेड़ बोदे उस बदलाव को सहने में क्या थे ऐसमर्थ हो गए और धीरे धीरे मरने लगे इसे वहां का सारा जन्जीवन जो क्या हो गया अस्ति पेस्ट हो गया और कुछ भी नहीं बचा कहानी में अंत्रिक सियान को किस ने भेजाता और क्यों भेजाता अंत्रिक सियान को नासा ने भेजाता नासा के आपको पूरा नाम याद रखना है नासा का पूरा नाम क्या है National Aeronautics and Space Administration तो नासा ने भेजाता ताकि क्या करे वो मंगल ग्रह की मिट्टी के नमोनों को एकत्र करके प्रत्वी पर जांच के लिए वो लोग मंगवा सके इस उद्देशे से उन्हों ने वहाँ पर अंत्रिक सियान भीजा था अगला च्छटा प्रश्ण था कि नमबर एक नमबर दो नमबर तीन ने क्या क्या सुझाव दिये थे वो हमने पढ़े लिए हैं उसके बाद में भासा की बात वाले प्रश्ण भी हमें करने इस तरह से सारे प्रश्ण हमें अपने नौट बुक में करके बेजने अमेरे को क् करने हैं वाट तब